रिम डिफेंस अकेडमी की अनुभवी टीम के साथ अपनी तयारी को बैतर बनाने के लिए अभी डाउनलोड करें प्ले स्टोर से रिम डिफेंस अकेडमी एप नमस्कार दोस्तों आज अपन बात करेंगे राजस्तान पुलिस सब इंस्पेक्टर की जो बच्चे तयारी कर रहे हैं जिसमें मैं आपको 2021 में जो वेकेंची निकली है जिस वेकेंची का अभी प्रोसेस चल रहा है उसका पूरा प्रोसेस आपको समझाने की कोशिस करूँगा उसके अंदर कब वेकेंची निकली है कितने पूस्ट के लिए थी वेकेंची कितने बच्चों ने आवेदन किया कितने बच्चे एक्जाम में बैठे कब एक्जाम हुआ रिजल्ट कब आया फिजिकल कैसे हुआ और उसके बाद में अब उसका क्या प्रोसेस चल रहा है साथ में उसकी जो cut off रही है जो दो बार cut off अब तक निकल चुकी है return exam यानि कि 400 नमर में से क्या cut off रही है और physical के बाद अर्था 500 नमर के बाद क्या cut off रही है उसके बारे में भी मैं आपको आज समझाने की कोशिस करूँगा और इसके माध्यम से मैं सारे बच्चों को motivate करना चाहरा हूँ एक के अपनी planning को और अच्छा करने की एक सिक्षा आपको देना चाहरा हूँ जिसमें ये वीडियो उन बच्चों के लिए भी बहुत important है जो पिछली बार किसी भी वज़े से कोई से भी level में रह गए हैं और जो बच्चे नया प्लान कर रहे हैं नई वेकरिंशी का जो इंतिचार कर रहे हैं उन बच्चों के लिए भी बहुत important होगा और ये सारी चीज़े इसलिए जरूरी है कि कही ना कही हम चलते चलते बीच में आलसी हो जाते हैं और हमें पढ़ाई के लिए एक जो ताकत से ये एक जो पावर चाहिए उसमें इस तरह की चीज़े बहुत जरूरी हैं और इसलिए भी ये video और बहुत important हो गया है क्योंकि ये एक छोटी सी कहानी से जुड़ा हुआ है जिसमें दो लकडी काटने वाले होते हैं दो लकड हरे होते हैं लकड हरों को सो सो पेड काटने का काम दिया गया एक लकड हरे ने उसमें से लगातार पेड काटना शुरू किया और दूसरे लकड हरे ने बीच बीच में अपने कुलाडी की धार तेज की जिसने लगातार लकडियां काटी उसको पहला पेड काटने में जितना टाइम लगा दूसरा पेड काटने में उससे ज़्यादा टाइम लगा उसके बाद फिर तीसरा पेड काटने में उससे ज़्यादा टाइम लगा और ऐसे करते करते लास्ट जब उसने सोवाँ पेड़ काटा तो उसको बहुत टाइम लग चुका था, उसके हातों में चाले थे, क्यों कि उसने हार्ड वर्क किया था, उसने स्मार्ट वर्क नहीं किया, दूसरे लकड हारे ने प्रतेख पेड़ काटने के बाद अपनी कुला पेड़ काटने में जितना टाइम लगा, दूसरा पेड़ काटने में उससे कम टाइम लगा, क्योंकि उसके पास एक experience था, इसी तरह से लगातार जब उसने सोवा पेड़ काटा तो उसको बहुत कम टाइम लगा, उसने पहले वाले की वजाए कम समय में, कम महनत में ज्यादा क करते हो, तो आपको ज्यादा समय लगने वाला हो, और कहीं न कहीं निरास भी होना पड़ सकता है, तो इसी लिए आपकी कुलाडी की धार को तेज करने के लिए, मैंने ये प्लान किया है, जिससे आप अपने प्लानिंग कर सको, आप अपना खुद का आंकलन कर सको, कि मैं क्लियर रहे कि कितना टाइम किस चीज में लगता है, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, वे किन सी जो निकली थी, वो तीन फरवरी को निकली थी, तीन, दो, दो हजार, एकीस को निकली, और ये 869 पोस्ट के लिए थी, 859 पोस्ट इसके अंदर थी, और इसके लिए लगबग 8 लाख बच्चों ने किया था, लगबग 8 लाख बच्चों ने आविदन किया, और उसके बाद में जो परिक्सा इसकी हुई, वो 13, 14 और 15 सितंबर 2021 को कराई गई, फरवरी में वेकेंसे निकली है, कोरोना उसके बाद में रहा, 2-3 मेंने कोरोना ने प्रभावित क और 2-3 मेंने का टाइम EWS कैटिगरी की वज़े से लगा, और उसके बाद में भी लगबग 6 मेने के अंतराल में एक्जाम करा ली गई, अर्थार्त अगर जब भी वेकेंसे निकलेगी तो उसके बाद में ज्यादा टाइम एक्जाम में नहीं लगे, ऐसा भी हो सकता है, तो जो बच्चे इंतजार कर रहे हैं वेकेंसे निकलने का, वो ध्यान दे इस चीज़ को की वेकेंसे निकलने के बाद कई बार एक्जाम जल्दी भी कराया जा सकता है, इसके बाद में इसमें जो उपस्तिती रही, जिन बच्चों ने आवेदन किया था, लगबग 8 लाख बच जो ने ही एक्जाम में हिस्सा लिया, आदे बच्चे एक्जाम में बैठते हैं, पिछले 2016 वाली वेकेंसे में भी सेम ऐसे ही हुआ है, और इस बार भी आदे बच्चे बैठते हैं, जो जोस फोरूम बढ़ते टाइम होता है, जिस दिन वेकेंसे आती है, उस दिन जितना जो होता है, अगले दिन से वो दीरे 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 कम होना शुरू हो जाता है, और कईयों को तो जब एडमिट कार्ड आता है एक्जाम का, उस समय पता चलता है कि मैंने भी फोरूम अपलाई किया था, तो ये इस्तिती होती है, इस बज़े से आदे बच्चे एक्जाम देने के डिकलेर हुआ, सितंबर में एक्जाम लगा है, और 24 दिसंबर को, 24 बारा 2021 को इसका रिटन का रिजल्ट डिकलेर किया गया, लगबग तीन महने के बाद, और उस समय जिन बच्चों ने एक्जाम पास किया, वो लगबग 20 हजार थे, 20 हजार बच्चों ने क्यों, क्योंकि ज होता है, उसके बाद क्या होता है, तो 20 हजार बच्चों ने 20 गुना बच्चों को लगबग पास किया गया, और ये ज्यादा संख्या इसलिए रही, 869 के 18 अजार ही होने चीए थे लगबग, लेकिन 2000 इसलिए होते हैं, कि कैटेगरी में लास्ट नमर पर जितने बच्चे प होते हैं, हर कैटेगरी के अंदर उनको भी सामिल कर लिया जाता है, फिजिकल के लिए, के बाद फिजिकल जो कराया गया, ये 12-2 से 12 फरवरी से और 18 फरवरी तक ये फिजिकल करवाया गया, 2022 को, इसके बाद में जो फिजिकल का परिणाम आया, वो 11 अप्रेल को आया, 11-4-20 2022 को, और अब इसके लिए साकसाथकार होना अभी ड्यू चल रहा है, बाकी चल रहा है, तो किसी भी बर्ती को कितना भी समय लग सकता है, ये चीज़ भी आपको इससे सीखने को मिलेगी, और इससे हमें कई चीज़ सीखने को मिल रही है, एक तो हमें पूरा प्रोसेस पता च से पहले बता दिया है जिसमें मैंने हर चीज आपको समझाई है कि क्या-क्या qualification चाहिए कौन-कौन सी सारी दिक योगत आपको चाहिए physical में क्या होता है return exam में क्या होता है तो return exam के अंदर दो paper होते हैं 400 नमर के एक दिन में सामिल हुए 20,000 4,000,000 के अंदर से यानि कि 3,80,000 को पीछे चोड़ा इन 20,000 ने और उनकी cut-off क्या थी तो वो category wise आप देख लीजिए जिससे कि आप अपना target कर सकें कि मुझे कितना score करना है और वो मुझे कोन शे paper में कितना करना है वैसे बता दू आपको pass होने के लिए दोनों paper में 36-37% न्यूंतम अंक होने चीए और कुल मिला के दोनों में मिला के 40% marks होने चीए और इसमें 5 अंकों की शिरफ छूट होती है प्रतेक paper के अंदर SC और ST category को और ex-servicemen के लिए इस बार 30% तक pass किया गया है सामिल किया गया है अब देख लेते हैं अपन cutoff लिखित परिख्षा की cutoff जो 400 नमर में से है जिसमें non-tsp और tsp दोनों का अलग-अलग रखा है मैंने तो non-tsp पहले अपन देखते हैं male और female तो general category के में बात करूं तो 233 female candidate के लिए बात करूं तो 205 इसके बाद में EWS category के लिए भी 233 और ये भी 205 इसके बाद OBC category के लिए 233 और ये भी 205 और MBC में थोड़ा सा अंतर आया है MBC में 233 रही है male candidate की लिए लेकिन female की रही है 198 इसके बाद में SC category के लिए 216 female के लिए 185 ST category के लिए 207 और female के लिए 187 ex-servicemen के लिए 120 नमबर पर शिरफ पास किया है ex-servicemen को इसके बाद TSP में बाद करते हैं अपन तो general category के लिए 168 और female के लिए 159 इसके बाद में EWS, OBC और MBC में TSP में कोई नहीं है इसके बाद में SC category में male के लिए 168 और female उपलब्द नहीं है ST category में 155 और female के लिए 155 और ex-servicemen के लिए जो TSP category है उसमें 145 कट ओफ रही है अब आप अंदाजा लगा दीजी कि 4 लाक बच्चों में से शिरफ 20,000 बच्चे वो हैं जिनके 57% के आसपास नमबर रहे हैं तो कितना competition कम है जिसमें इतने आसान सलेबस होता है इतना आसान paper होता है 200 नमबर का तो जिसमें सिरफ हिंदी का paper होता है अब आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हो कि बच्चे हैं वो कितनी तयारी करते हैं कितना seriously लेते हैं exams को यानि exam को बच्चे seriously नहीं लेते हैं शिरफ तब serious लेते हैं जब exam की date कोई आती है उसे पहले planning नहीं करते हैं पहले तयारी नहीं करते हैं आपको इस चीज का ध्यान रखना है और एक चीज और ध्यान रखनी है कि सफलता का दोस्तो कोई सोटकट नहीं होता है केवल महनत ही आखरी विकल्प होता है इसके बाद में फिजिकल करवाया गया 100 नमर का फिजिकल होता है जिसमें 50 नमर लाने अनिवारिये हैं जिस बच्च 500 नमर का रिटन 100 नमर का फिजिकल 500 में से जो मेरिट बनती है उसमें क्या कट ओफ रही है वो भी अपन देख लेते हैं जनरल के टेगरी के लिए है 335 फिमेल कंडिडेट के लिए 310 इसके बाद EWS के लिए भी शेम यही रही है 335 और 310 ओबीशी के लिए भी शेम 335 और 310 र फिमेल कंडिडेट के लिए 269 है और ST के लिए 313 और 285 रही है एक सर्विसमेन के लिए 281 रही है फोड़ इसी इस बार बढ़ गई है इसके बाद में TSP की मैं बात करूं तो जनरल के लिए 267 है मेल कंडिडेट के लिए फिमेल के लिए है 226 EWS और OBC होता नही है MBC 20 में नही के लिए मेल कंडिडेट के लिए 267 है और ST के लिए मेल 214 यानि 214 और फिमेल के लिए 226 इसके बाद X-Man के लिए 213 यह TSP के लिए है इस तरह से यह कटोफ रही है 500 के बाद में और अब जब इंटर्वी होगा उस समय फिर से जो फिजिकल के नमर है वो बाहर निकल जाएंग 400 नमर का आपका रिटन है 50 नमर का इंटर्वी और फाइनल जो कटोफ आएगी वो 450 में से आएगी फाइनल कटोफ RPSC इंटर्वी के बाद में पुलिस एड़क्वाटर को बेजेगी RPSC जो लिस्ट बेजेगी उसमें सब की रेंक बेजेगी शिरप पहले नमर पे कौन है द Reservation के अनुसार category wise उसमें से हर category के candidates को call करेगा वेकिन सी के अनुसार उसके बाद उनका medical कराया जाएगा जिस height, chest, weight का आप वेट कर रहे हैं वो medical के time लिया जाएगा normal medical होता है पुलिस में और उसके बाद पुलिस verification होगा और फिर join करना होगा राजस्तान पुलिस में अपना सपना पूरा करने के लिए सब inspector बनने के लिए अब आपको ये पूरी जानकारी को अच्छे से समझना है और उसके बाद अपनी तैयारी को और तेज करना है जिससे की हम भी अपना सपना पूरा कर सकें और याद रखना भागी कोई लिखा हुआ दस्तावेज नहीं है इसे तो रोज-रोज मेहनत करके लिखना पड़ता है जितनी मेहनत आप कर रहे हैं उतनी मेहनत हमें भी करनी पड़ती है लास्ट बेच में 2016 का जो बेच कंप्लीट हुआ है 22 बच्चों का सेलेक्शन देकर पूरे राजस्थान में नमर वन डिफेंस अकेडमी और उसके बाद इस वेकेंसी के अंदर 2021 वाली के अंदर अभी हजा हजारों भच्चों ने हमारे साथ इंस्ट्उट के साथ मिलके ओफ लाइं और ओनलाइन रिटन एक्जाम की तयارी किये है उजारों भच्चों ने फिजिकल की तय mixes और अभी काफी बच्चेंंगे जो इंटर्व की तयارी ऑँनलाइन और ओफ लाइन कर रहे हैं तो नई वेक प्लेगेशन डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से रिम डिफेंस अकेडमी और उस पर आप मामूली सी फीस में ओफलाइन की जैसी फिलिंग वाली तैयारी आप ओनलाइन भी कर सकते हैं यूट्यूब के माद्यम से भी लगातार मेरे साथ जूड़े रहकर आप सेल्प इस्टेडि भी कर सकते हैं अगर आपने एक बार कहीं से कोचिंग कर लिया है तो बार-बार कोचिंग नहीं करना आ है आपको शिर्फ तैयारी करने की ज़रुत है लगातार पढ़ने की ज़रु क्योंकि ये एक process होता है किसी भी competition को pass करने का कि उसमें आदमी लगातार चलते चलते आलस ही नहीं हो जाये और उसी के लिए मेरा ये आज का वीडियो था जैहिन थेंक यू धन्यवाद